नमस्कार आप मुझे देख रहे हैं MNS News पर देखते आज की कुछ खास खबरें स्वराभासकर ने ट्वीट कर कहा अगर एक दलित करता है कि उससे अपनी लीचिंग का डर है तो उसकी बात सुनो अभीनेत्री स्वराभासकर ने कहा है कि अगर कोई अलबसंख्यक समुदाय कहता है कि समाज में असहिश्णता है तो उसकी बात सुनी जानी चाहिए अगर एक दलित करता है कि मुझे डर है कि मेरी लीचिंग हो जाएगी तो उससे सुनो क्यूंकि यह आपके साथ नहीं हुआ तो ज़रूरी नहीं कि ऐसा किसी के भी साथ नहो नहरू गांधी परिवार पर आपति जनक टिपनी को लेकर टीवी एक्टरेस पाहल रोधगी के खिलाफ केस दर्ज फेस्बुक वीडियोस में पूर्व प्रधान मंत्री जवार लाल नेहरू, उनके पिता मोती लाल नेहरू, इंदिरा गांधी पर आपति जनक टिकनी करने को लेकर टीवी एक्टरेस पाहल रोयदगी के खिलाफ राजस्तान पुलिस ने केस दर्च किया है बकोल शिकायत करता इसमें पूर्व प्रधान मंत्री लाल बहादुर शास्त्री के नीधन को लेकर आपति जनक टिकनी की गई है, जिससे दूसरे देशों के साथ भारत के संबन बिगर सकते हैं अमिशा पटल के खिलाफ रुपे 3 करोड के चेक बाउस मामले में अरेस्ट वारन जारी किया है प्रोडूसर अजेग कुमार ने बता है कि उन्होंने एक फ्रीम बनाने के लिए अमिशा पटल को 2.5 करोड रुपे दिये थे लेकिन उसके ठंडे बस्ते में जाने पर एक्रेस द्वारा दिया गया रुपे 3 करोड का चेक बाउस हो गया है ट्रेन की चेन खिचने के 22 साल पूराने मामले में करिश्मा कपूर और सनी देवल बरी जैपूर में एक कोट ने ट्रेन की चेन खीचने के 22 साल पुराने मामले में करिश्मा कपूर और सनी देवल को बरी कर दिया है दरसल रेलवे कोट द्वारा मामले में आरोपी तै करने के बाद उन्होंने समिक्षा याची का दार की थी आरोप है कि फिल्म बजरं की शूटिंग के दोरान चेन पूलिंग से ट्रेन 25 मिनिट लेट हुई थी अब आप हमारे चैनल को एप पर भी देख सकते हैं प्लेस्टोर में जाकर मने सिंदी लिखे और डाउनलोड करें साथी साथ आप हमारे फेस्बुक पेज को भी लाइक कर सकते हैं और उस पर भी खबरे देख सकते हैं लिंक, हाइक, ट्वीटर और इंस्टाग्राम पर भी आप हमारे खबरे देख सकते हैं आप हमारे चैनल को यूटिब पर भी देख सकते हैं इसे यूट्यूब पर सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले अब फिलाल वक्त हुचला है एक ब्रेक का ब्रेक से लोटने के बाद देश और दुनिया की तमाम खबरे देखने के लिए बने रहें MNS News के साथ नमस्कार